देश या राज्य की बात कर ले तो भूखे मरने की खबर हमेशा निकलकर सामने आती है। आपको बता दें कि राजनेता तो जिस तरीके से किसानों की बात कर ले तो किसान इन दिनों बॉर्डर पर प्रदर्शन कर रहे हैं। साथ ही साथ राजनेताओं की बात करें तो वो भी समर्थन दे रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से Vidhan Sabha का कार्य चल रहा है और Vidhan Sabha में जिस तरीके से तमाम नेता पहुंचते हैं तो अलग-अलग ढंग से पहुंचते हैं, अलग-अलग विरोध प्रदर्शन करने का जो तरीका है, बात कर ले डीजल पेट्रोल के तरीके को देख ले तो साइकिल से, और आज ही की बात कर ले नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव की तो वह ट्रैक्टर से आए थे। लेकिन बात कर ले कि किसानों को जिस तरीके से एमएसपी का बात करें, साथ ही साथ आज शकील अहमद खान जो Vidhan Sabha पहुंचे थे वो ये पोटली लेकर पहुंचे थे। तस्वीरें देखिए कि किस तरीके से यहाँ जो पोटली है किसानों के लिए जिस तरीके से हित की बात कर रहे हैं, तो किसानों का अगर हित है, साथ साथ जो स्लोगन तक लेके आए थे वो स्लोगन तक जो है वो छोड़कर चले गए। अन्नदाता से खिलवाड़ नहीं सहेगा हिंदुस्तान। लेकिन बात कर ले कि वह समर्थन में तो आए, लेकिन बता दें आपको कि जिस तरीके से Vidhan Sabha का कार्य समाप्त हुआ, कल तक के लिए स्थगित हो गया है। कल ग्यारह बजे तक के लिए Vidhan Sabha की कार्रवाई स्थगित हो गई है। लेकिन जो किसान के लिए प्रदर्शन करने आए थे जो राजनेता शकील अहमद खान, वो अपना जो किसानों के हित में भी डिमांड एमएसपी के जो पोस्टर बनाए थे, जो साथ में अनाज लटकाए थे, अनाज भी देखिए मक्का है, धान है, गेहूं है और प्याज है। प्याज की बात कर ले तो लगा साठ साठ रुपए के आसपास प्याज होगा। और बात कर ले गेहूं और जो धान है तो धान को लेकर जिस तरीके से अभी bihar में भी बात कर ले कि धान खरीद को लेकर अभी भी सियासत चल रही है, और ऐसे में जो गरीब होते हैं, जो सड़कों पे रहते हैं, अगर ये राजनेता उन्हें दे देते तो उनके घर में एक जून की रोटी हो जाती। एक जिस तरीके से जो तमाम लोग भूखे सोते हैं, कम से कम अगर ये अन्न नेताजी उनको जाकर दे दिए होते तो जो गरीब हैं, जो किसान, जो गरीब भूखे सोते हैं, कम से कम इसको बनाकर खाना खा सकते थे, उनसे पेट भर सकता था उनका। लेकिन राजनेता की बात करें तो bihar में या अन्य जगहों पर उन्हें जरा सा भी ख्याल नहीं रहा कि यह जो हम लेकर आए हैं वो हम इसे छोड़कर जा रहे हैं। आखिर यह मेहनत से किसानों का ही उगाया हुआ है और आज भी किसान जो है वो बॉर्डर पर इन्हीं सब चीज़ों के लिए जो है वो प्रदर्शन कर रहे हैं। हालांकि किसानों के समर्थन में तो उतरे, लेकिन किसानों का मेहनत से उगाया हुआ अनाज को ही भूल गए। बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।